गुप्त सूत्रों से इन्फॉर्मेशन मिली थी कि भाई कुछ लोग जो हैं चरस यानी जो सुल्फा जो है वो मोटरसाइकिल पर लेकर आ रहे हैं। तो जो इन्फॉर्मेशन के आधार पर हमने दो आदमियों को काबू करने में सफलता हासिल की, जिनके नाम थे कृष्ण और सोनू। जो चरस है हिमाचल प्रदेश से आती थी और इसको हरियाणा रोडवेज का जो चालक था जिसका नाम था मनोज कुमार त्यागी, जब इनको दोनों को अरेस्ट किया गया और उनका रिमांड लिया गया तो हम फिर हमने मनोज त्यागी जो बस का ड्राइवर था उसको काबू करने में सफलता हासिल की। सप्लायर थे इसके, वो मनाली के रहने वाले थे, कुल्लू के रहने वाले थे। उनमें तीन आदमियों को हमने जो है अरेस्ट किया, जिनके नाम राजेंद्र, मोहर सिंह और मुकेश हैं। ये काथी गांव कुल्लू हिमाचल प्रदेश के रहने वाले हैं। इन तीनों को भी हमने अरेस्ट किया। आज तीन दिन के पुलिस रिमांड पर इनको लिया है।
CIA 3 पुलिस की टीम को नशा तस्करों के नेटवर्क को तोड़ने में बड़ी कामयाबी मिल रही है। चरस तस्करी के मामले में पुलिस रिमांड पर चल रहे आरोपी कृष्ण की निशानदेही पर चरस तस्करी में संलिप्त तीन और आरोपियों को पानीपत से काबू किया गया है। आरोपियों से चरस तस्करी की वारदात में प्रयोग स्कॉर्पियो गाड़ी और पच्चीस हजार रुपए की नकदी भी बरामद हुई है। आरोपियों ने चरस की तस्करी करने के लिए आरोपी कृष्ण से पचास हजार रुपए खर्चे के रूप में भी लिए थे। आरोपियों ने इनमें से पच्चीस हजार रुपए खाने पीने पर खर्च कर दिए और गहनता से पूछताछ व चरस तस्करी के नेटवर्क में शामिल इनके अन्य साथियों के ठिकानों का पता लगाने के लिए तीनों आरोपियों को आज कोर्ट में पेश कर तीन दिन की पुलिस रिमांड पर लिया गया है। वहीं इंस्पेक्टर anilchillar ने विस्तार से जानकारी देते हुए बताया कि 4 मार्च की शाम CIA 3 पुलिस की टीम ने गुप्त सूचना के आधार पर जीटी रोड चौटाला मोड़ पर नाकाबंदी कर कृष्ण और सोनू को गिरफ्तार किया था और उनके पास से 7 किलो 50 ग्राम चरस भी बरामद किया गया था। बरामद चरस के अंतर्राष्ट्रीय बाजार में करीब 14 लाख रुपए कीमत बताई जा रही थी। पुलिस टीम ने गिरफ्तार आरोपी कृष्ण व सोनू के खिलाफ थाना औद्योगिक सेक्टर 29 में एनडीपीएस एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज, नशा तस्करी के मामले में संलिप्त अन्य आरोपियों का पता लगाने और काबू करने के लिए दोनों आरोपियों को कोर्ट में पेश कर वहां से 6 दिन की पुलिस रिमांड पर लिया गया था। पुलिस रिमांड के दौरान पुलिस पूछताछ में आरोपी कृष्ण ने बताया कि उसकी हिमाचल प्रदेश के काथी मिताली कुल्लू में ससुराल है। ससुराल में मुकेश अपने अन्य कई साथियों के साथ मिलकर चरस की खरीद फरोख्त का अवैध काम करता है। कुछ महीने से उसने भी मुकेश व उसके साथियों के साथ मिलकर चरस तस्करी का अवैध काम शुरू कर दिया था। 7 किलो 50 ग्राम चरस तस्करी के संबंध में उसने मुकेश और उसके दो साथियों को खर्चे के रूप में पचास हजार रुपए भी दिए थे।
बाकी पैसे चरस बेचने के बाद देने थे। आरोपी कृष्ण की निशानदेही पर दबिश देकर चरस तस्करी में संलिप्त तीन और आरोपियों को आज जीटी रोड पेप्सी पुल के पास से काबू किया गया। वहीं आपको बता दें कि चरस तस्करी के मामले में हरियाणा रोडवेज के ड्राइवर मनोज पुत्र सतबीर निवासी बड़ी सोनीपत को भी गिरफ्तार कर जेल भेजा जा चुका है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं VOICE OF PANIPAT और मैं हूं आपके साथ Kulwant Singh. Panipat में दो चरस तस्कर पकड़े जाते हैं, कड़ी जुड़ती है। कड़ी जुड़ने के बाद बाद कई बार जो है नाम सामने आते हैं। सबसे बड़ा नाम जो आता है हरियाणा रोडवेज के ड्राइवर का आता है। चरस तस्करी में वो इधर से उधर जो है तस्करी करता था, उसको मोटी रकम मिलती थी। इस सारे मामले को cia-3 देख रहे थे। anilchillar हमारे साथ हैं जो इंचार्ज हैं यहाँ के। कितनी गिरफ्तारियां हुई, विचार से कितने लोग पकड़े गए और कितने का वो चरस था, इसके बारे में बातचीत करते हैं। चिल्लर साहब, कैसे ये लोग पकड़े गए, कैसे आपने जो है फील्डिंग लगा रखी थी?
हमें गुप्त सूत्रों से इन्फॉर्मेशन मिली थी कि भाई कुछ लोग जो हैं चरस यानी जो सुल्फा जो है वो मोटरसाइकिल पर लेकर आ रहे हैं। तो जो इन्फॉर्मेशन के आधार पर हमने दो आदमियों को काबू करने में सफलता हासिल की, जिनके नाम थे कृष्ण और सोनू। ये दोनों जो है पानसी के रहने वाले, सोनीपत डिस्ट्रिक्ट के रहने वाले थे। इनसे हमें मौके के ऊपर सात किलो पचास ग्राम के आसपास जो है चरस बरामद हुई। तो इनसे जब हमने मोडस ऑपरेंडी पूछी तो इन्होंने बताया कि भाई ये जो चरस है हिमाचल प्रदेश से आती थी और इसको हरियाणा रोडवेज़ का जो चालक था जिसका नाम था मनोज कुमार त्यागी, जब इनको दोनों को अरेस्ट किया गया और उनका रिमांड लिया गया तो हम, फिर हमने मनोज त्यागी जो बस का ड्राइवर था उसको काबू करने में सफलता हासिल की, क्योंकि जो मोडस ऑपरेंडी थी वो बस एक पब्लिक कन्वीनियंस है और उसमें जो है ईजिली किसी को टारगेट ना हो, कोई शक ना करे, पुलिस चेकिंग नहीं करती करेगी उसकी, क्योंकि सरकारी वाहन है। तो उसमें इन्होंने अपना अच्छा रास्ता बनाया हुआ था और इसके बदले में ड्राइवर को जो है कभी पीने के लिए चरस दे देते थे, कभी उसको दस हज़ार रुपये कन्वीनियंस के तौर पे दे देते थे। तो उसको भी हमने छः तारीख को अरेस्ट किया था। इसके बाद में जो सप्लायर थे इसके, वो मनाली के रहने वाले थे, कुल्लू के रहने वाले थे। उनमें तीन आदमियों को हमने जो है अरेस्ट किया, जिनके नाम राजेंद्र, मोहर सिंह और मुकेश हैं। ये काथी गांव कुल्लू हिमाचल प्रदेश के रहने वाले हैं। इन तीनों को भी हमने अरेस्ट किया। आज तीन दिन के पुलिस रिमांड पर इनको लिया है, ताकि इससे और भी जो कड़ियाँ हैं उनको भी बाहर निकाला जा सके।
अभी ये हिमाचल में वहाँ चरस कैसे लेते थे, कैसे उगाते थे, ये भी छानबीन में सामने आया होगा। इन तस्करों तक कैसे पहुँचती थी, तो ये तस्कर कहाँ कहाँ सप्लाई करते थे?
उन्होंने बताया, इन जो हिमाचल वाले हैं जो इनके सप्लायर हैं, इन्होंने हमें बताया कि भाई वहाँ पे जो खेती है वहाँ पे जो ये नशे के जो पौधे हैं ये उगते हैं और उनको वो नेपाली या बिहार साइड के जो रहने वाले हैं उन लोगों से उसको निकलवाते हैं। इसका निकालने का एक अलग तरीका होता है, हाथ पे तेल लगा के या फट्टे वगैरह के थ्रू तेल लगा के उसे निकालते हैं, तो वहाँ से ये बीस हज़ार रुपये किलो इसको लेते हैं। और यहाँ पे ये काफ़ी कॉस्टली, मतलब मतलब दो हज़ार रुपये तोड़ा, दो से तीन हज़ार रुपये तोड़े के हिसाब से यहाँ पे बेची जाती है। तो बीच में ये लाने वाला अपना कमीशन रखते हैं, यहाँ बेचने वाला जो है ये जो दो कृष्ण और क्या नाम था इसका, कृष्ण और सोनू जो है ये अपना कमीशन रखते हैं।
हम्म।
तो सारा काम इस चीज़ के होते हैं, वहाँ से बीस हज़ार रुपये लेकर के और आगे रेट बढ़ता चला जाता है। और लगभग ये जो सात किलो चरस इसका जो मार्केट रेट यहाँ पे है वो लगभग चौदह लाख के समथिंग है।
अभी और भी गिरफ्तारियां हैं, अभी क्योंकि रिमांड चल रहा है इनका, और भी गिरफ्तारी हो सकती है?
अभी इनका पुलिस रिमांड लिया गया है। ये सभी जो हैं इनसे पूछताछ लगातार जारी है। कोई आगे बात आएगी तो वो फिर आपको फर्दर इन्वेस्टिगेशन आफ्टर इन्वेस्टिगेशन आपको बताई जाएगी।
अभी तक टोटल कितनी गिरफ्तारी हो गई?
अभी तक टोटल छः आदमियों को हमने अरेस्ट कर लिया इसमें।
कुछ रिकवरी हुई है इनसे कुछ?
हाँ, इनसे भी जो इनको टोकन मनी दी थी, पचास हज़ार रुपये दिए थे, उनमें पच्चीस हज़ार रुपये हिमाचल वाले जो सप्लायर थे इन्होंने पचास हज़ार में से पच्चीस हज़ार रुपये खर्च कर दिए, पच्चीस हज़ार रुपये इनसे बरामद हुए हैं।
अभी तक की इन्वेस्टिगेशन में कोई इनका आपराधिक रिकॉर्ड, पहले कोई मामले दर्ज हुए हैं, वो पता लगा?
अभी तक इनका रिकॉर्ड चेक करवा रहे हैं हम, कोई ऐसा आपराधिक मुकदमा जो है पहले दर्ज नहीं है इनके ऊपर।
ये जो दो कृष्ण और सोनू जो पकड़े गए हैं, इनका बैकग्राउंड क्या है, इनके बताइए अभी।
ये पता लगा है कि ये दस, पता क्या लगा, इन्होंने खुद बताया कि पंद्रह साल से इस धंधे में जुड़े हुए हैं, लेकिन अभी तक इनके ऊपर एक मारपीट का केस जरूर दर्ज बता रहे थे। बाकी इस धंधे में पंद्रह साल से अपने आप को बता रहा है, लेकिन अभी तक कोई केस रजिस्टर इन पर नहीं।
आगे सप्लाई कहाँ करते थे ये लोग?
आगे सप्लाई फुटकर बेचते थे, जैसे किसी को पाँच ग्राम दे दिया, दस ग्राम दे दिया, इस तरह से लोकल मोस्टली इसका बढ़ावा मिल रहा है, उस चीज़ को वेरीफाई कर रहे हैं कि भाई ये कहाँ कहाँ सप्लाई करते थे आगे।
तो बिल्कुल anilchillar जी हमारे साथ थे। टोटल छः गिरफ्तारियाँ जो है इसमें हो चुकी हैं और अभी और भी कड़ियाँ जो हैं जुड़ना बाकी हैं। तीन दिन के रिमांड पर हैं। देखिए कहाँ कहाँ से अभी और रिकवरी होनी बाकी है। और आ, मोटी बात इसमें यह है कि इस न्यूज़ को कवरेज को करने का मकसद भी ये है कि रोडवेज़ की बस में ये तस्करी हुआ करती थी। रोडवेज़ का ड्राइवर जो है वो भी गिरफ्तार हो चुका है, बाकी लोग रिमांड पे हैं। रिमांड के दौरान देखते हैं इस सारे मामले में क्या होता है। VOICE OF PANIPAT के लिए प्रदीप पांचाल के साथ Kulwant Singh.